Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 33। A cylindrical water tank of diameter 1.4 meter and height 2.1 meter is being fed by a pipe of diameter 3.5 centimeter through which water flows at the rate of 2 meter per second. तो क्या कर रहा है कि और एक cylindrical water tank है, यहाँ पर एक टैंक मैंने बना दिया cylindrical water tank of diameter 1.4 metre. तो इसका डायमीटर जो है 1.4 मीटर है, मीन्स यहाँ से इसकी जो लेंथ है ये पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये वाली वो है आपका 1.4 मीटर, 1 point and height 2.1 metre. तो इसका हाइट जो है वो दे दिया है 2.1 मीटर, ये हाइट हो गई यहाँ से यहाँ तक। ओके, नाउ अब कह रहा है कि is being fed, माने इसको जो है खिलाया जा रहा है एक्चुअली। <laughs> ओके, तो पानी खिलाया जा रहा है सिलेंडर को by a pipe of diameter 3.5 centimetre. तो इस डाय-, इस पाइप का जो डायमीटर है, जो ये वाला डायमीटर है वो दे दिया है three point five, three point five, uh, centimetre, ठीक है। Okay, through which water flows at the rate of, अब इसके अंदर, इस पाइप के अंदर जो है किस रेट से वाटर फ्लो हो रहा है ये भी दिया हुआ है, uh, through which water flows at the rate of 2 metre per second, मतलब कि एक सेकेंड में 2 मीटर की दूरी का वाटर जो है इसमें फ्लो कर जा रहा है। मतलब कि मान लीजिए कि, अ, 2 मीटर हुआ यहाँ से, अ, यहाँ से लेकर, जैसे मैंने पाइप बनाया यहाँ से लेकर के, पाइप तो बहुत लंबा होगा, ठीक है, पाइप कुछ लंबा है, हम लोग पूरा नहीं बनाया है, तो ये यहाँ से लेकर के और मान लीजिए कि यहाँ तक केवल है 2 मीटर, और 2 मीटर, अ, लेंथ का ये जो पाइप है, इतना अमाउंट का जो वाटर है वह एक सेकंड में फ्लो आउट हो जा रहा है इस टैंक में, ठीक है, ये हम मान लिए, ठीक है, एक सेकंड में। तो कह रहा है कि इन हाउ मच टाइम, कितना टाइम लगेगा the tank will be filled, माने कितने टाइम में ये पूरा जो टैंक है वो कंप्लीटली फिल्ड हो जाएगा। करना क्या होगा हमें कि हमें यहाँ पर थिंकिंग जो करनी है इसको सॉल्व करने के लिए वो ये है। पहले हम ये फाइंड करेंगे कि इस पाइप के थ्रू और इसको फिल करने में मान लेंगे कि टाइम टी लग रहा है, let us suppose time जो है टी लग रहा है पूरा कंप्लीट इसको फिल करने में इस पाइप के द्वारा। तो हम अब निकालेंगे कि टी टाइम में इस, इस पाइप के द्वारा कितना वाटर बाहर निकल जाएगा, और जितना भी टी टाइम में वाटर बाहर निकलेगा वही तो उतना ही निकलेगा ना जितना इस सिलेंडर का वॉल्यूम होगा, क्योंकि वही तो माने हम लोग, है कि नहीं। तो हम लोग को यही काम करना है, बस सिंपल आ जाएगा। देखिए करते हैं यहाँ पर सोल्यूशन। पहले हम मानेंगे कि कितना टाइम लग रहा है, तो let time taken, let the time taken Time taken to fill the cylindrical cylindrical tank be uh, T T minutes T seconds मान सकते हैं या फिर you can say T T minutes मान लेते हैं या टी सेकेंड्स कुछ भी मान सकते हैं तो हम टी सेकेंड्स मान लेते हैं ओके तो मान लीजिए कि टी सेकेंड्स लग रहा है। सेकेंड्स में आएगा आंसर लेकिन हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे बाद में क्या? ऐसे मिनट में या फिर डिपेंड करेगा कि कितना लंबा जो है, कितना बड़ा सा दिया हुआ है टाइम मतलब कितना आ रहा है, ठीक है? हम मान लेते हैं टी सेकेंड्स या टी मिनट भी मान सकते हैं, आप टी आवर भी मान सकते हैं, जो भी मानेंगे उसके अकॉर्डिंग हमें सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है? तो हमने ये टी सेकेंड्स मान लिए। अब हमें ये निकालना है कि इस पाइप में यदि वाटर फ्लो करता है तो वन सेकेंड में कितना बाहर निकलेगा? वन सेकेंड में कितना बाहर निकल जा रहा है? तो हमने अभी भी देखा कि टू मीटर लेंथ का वाटर मतलब टू मीटर लेंथ का जो पाइप का जो वाटर होगा उसके अंदर, वह एक सेकेंड में बाहर निकल जा रहा है, ठीक है? तो हम पहले एक सेकेंड में निकाल लेंगे, उसके बाद से टी से टी से मल्टीप्लाई कर देंगे उसमें तो टी सेकेंड्स में कितना बाहर निकलेगा वाटर, ये भी निकल जाएगा। और हमने यहाँ पे माना है कि टी सेकेंड में जो वाटर बाहर निकलेगा वह इस सिलेंडर के वॉल्यूम के बराबर होगा, तब वहाँ से हम सारी बातें कर पाएँगे, ठीक है? वहाँ से हमारा जो आंसर है टी है वो निकल जाएगा। तो पहले हम निकालते हैं कि एक सेकेंड में कितना इस पाइप के थ्रू वाटर जो है बाहर निकल रहा है इस टैंक के अंदर। तो quantity of quantity of water flown out of out of the pipe in one second. Okay तो एक सेकेंड में कितना क्वांटिटी ऑफ़ वाटर जो है बाहर फ्लो आउट हो रहा है हम वो निकालेंगे। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, वही इस पाइप का दो मीटर लेंथ का जो पाइप का जो cylindrical जो पाइप है, इस पाइप का जितना भी वॉल्यूम होगा उतना ही निकलेगा। तो हम यहाँ पर निकाल लेते हैं पाई आर स्क्वायर एच. यहाँ पर रेडियस जो है रेडियस ऑफ़ द पाइप है और हाइट जो है लेंथ ऑफ़ द पाइप है, ठीक है। तो पाई की वैल्यू जो है आप रख सकते हैं यहाँ पर twenty two by seven multiplied by R की वैल्यू यहाँ पर रख सकते हैं। देखिए डायमीटर दे दिया है ये थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो डायमीटर का आधा हो जाएगा radius means three point five upon two का होल स्क्वायर।
into height. H कितना होगा, H means length of the pipe means 2 metre. तो 2 मीटर को हम सेंटीमीटर में यूज करेंगे क्योंकि सेंटीमीटर में हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, तो 2 मीटर को लिख देंगे 200 सेंटीमीटर। ओके, नाउ अब यहाँ पे थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो ये मिलेगा twenty two by seven into, यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो मिलेगा three point five upon two multiplied by three point five upon two multiplied by two hundred, ठीक है। 2 से कट जाएगा यहाँ पे टू हंड्रेड टू और ये कटेगा तो 100 मिलेगा, और टू हंड्रेड टू और ये कटेगा तो मिलेगा इलेवन, सेवन से कटेगा सेवन हंड्रेड सेवन और ये कट, मिटेगा, कटेगा तो मिलेगा, अ, seven five thirty five, zero point three zero point five. Okay, तो यहाँ पर 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो देखिए 3.5 और 5 का जो, अ, डेसिमल है वो हट जाएगा और हमें मिलेगा 11 multiplied by 5 multiplied by 35, हमें इतना मिल जाएगा फाइनली। तो हम इसको मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, इतना ही रखते हैं, इतना क्या आ जाएगा सेंटीमीटर क्यूब। देखिए मल्टीप्लाई क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें टाइम बर्बाद होगा और हमें कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि हमें फाइनली जो रिजल्ट पाना है वो आगे मिलेगा कुछ, तो इतना ही रहने दीजिए, ठीक है, मतलब इतना ही रहने दीजिए। उसके बाद जो है अब देखिए यहाँ क्या मिला हमें, ये मिल गया कि क्वांटिटी ऑफ वाटर जो एक सेकंड में फ्लो आउट हो जा रहा है इस पाइप के द्वारा, वो मिल गया इतना सेंटीमीटर क्यूब एक सेकंड में। हमें अब निकालना है कि टी सेकंड में, टी सेकंड में कितना वा-, क्वांटिटी ऑफ वाटर जो फ्लो होगा, और जितना भी क्वांटिटी ऑफ वाटर फ्लो होगा वह equal to volume of the cylinder होगा। तो हम निकाल लेते हैं इसके बाद। So quantity of water flown out of the pipe in T seconds, in T seconds equal to, देखिए टी सेकेंड्स में निकालना है तो 1 सेकेंड में जितना भी वाटर फ्लो हुआ होगा उसके, उसमें टी से यदि मल्टीप्लाई कर देंगे तो निकल जाएगा कि टी सेकेंड में कितना हुआ है कि नहीं। यहाँ पे मतलब वही यूनिटरी मेथड लगाना है आपको, तो मिल जाएगा आपको T into eleven into five into thirty five centimetre cube, है कि नहीं। ये हो गया टोटल वॉल्यूम ऑफ वाटर जो फ्लो आउट होगा इस पाइप के द्वारा, पाइप के अंदर से, अ, टी सेकेंड्स में। और हमने ये क्या माना था यहाँ पर कि टाइम जो लग रहा है सिलेंड्रिकल टैंक को फिल करने में कंप्लीटली, वह हमने माना था टी सेकेंड्स। तो टी सेकेंड में इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर निकल रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो वॉल्यूम ऑफ वाटर जो निकला है टी सेकेंड में, यह equal to cylinder, equal to volume of the cylinder होगा, है कि नहीं। तो क्लियरली हम यहाँ पर लिख सकते हैं, clearly, clearly, uh, Quantity of water flown out in uh, t seconds, in t seconds is equal to, okay, is equal to volume of this cylinder, is equal to volume of the cylinder, okay. तो अब यहाँ पर हम इक्वेट कर देंगे, तो वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर को पहले लिखते हैं, ठीक है, या फिर नहीं पहले इसको लिखते हैं, जो क्वांटिटी ऑफ वाटर यहाँ पर निकल रहा है, तो ये हो जाएगा T multiplied by eleven into five into thirty five is equal to volume of the cylinder का क्या होगा, इसमें भी लगाएँगे pi r square h, pi r square h. यहाँ पर आर जो रेडियस है वो है radius of the cylinder, cylindrical tank, and h is the height of the cylinder, cylindrical tank. तो यहाँ पर हम निकाल लेंगे इसकी वैल्यू भी, तो निकलेगा यहाँ पर पाई की value twenty by seven multiplied by R की वैल्यू यहाँ रखेंगे। देखिए आर की वैल्यू क्या होगी, 1.4 मीटर इसका डायमीटर है, तो 1.4 का आधा रेडियस हो जाएगा, तो 1.4 अपान टू का whole square multiplied by h, h means 2.1, तो इसको हम यूज़ करेंगे सेंटीमीटर में, याद रखिए यहाँ पर मीटर में नहीं सेंटीमीटर में यूज होगा। तो यहाँ पर 1.4 मीटर हमने यूज़ किया है, तो ये हमने थोड़ा सा गलत कर दिया, यहाँ पर चेंज कर देते थोड़ा सा हम इसको। तो देखिए 1.4 मीटर है ना, तो इसको हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो मिलेगा आपको 140 सेंटीमीटर, 140, और 140 का आधा कर देंगे तब निकलेगा रेडियस, रेडियस बराबर हो जाएगा 140 अपॉन टू, और ये कटेगा तो मिलेगा 70। तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे 70, ओके, 70 का whole square into height, height क्या हो जाएगा, देखिए 2.1 मीटर है तो इसको कन्वर्ट कर लीजिए सेंटीमीटर में, तो 210 सेंटीमीटर हो जाएगा, और यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे 210 सेंटीमीटर से, और यहाँ सेवन जा सेवन और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन हो जाएगा। मतलब कि हमारा फाइनली जो एक रिलेशन बन जाएगा ये हो जाएगा T into eleven into sorry two eleven into five into thirty five is equal to, यहाँ पे हो जाएगा twenty two multiplied by seventy का square means seventy into seventy into thirty, ठीक है। अब यहाँ से देखिए इन तीनों को हम क्या करेंगे, ट्रांसपोज कर देंगे राइट हैंड साइड में, तो टी की वैल्यू मिल जाएगी और ये निकलेगा सेकेंड्स में, ठीक है। तो अब डिवाइड करते हैं तो twenty two multiplied by seventy multiplied by seventy into thirty divided by eleven multiplied by five multiplied by three five. देखिए हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं किया था तो कितना आसान है ऊपर नीचे कैंसिल आउट करना, क्योंकि छोटे छोटे नंबर्स हैं यहाँ पर। तो फाइव से घटाते हैं फाइव वन फाइव, फाइव सिक्स या थर्टी, ठीक है, और यहाँ सेवन फाइव या थर्टी और सेवन वन जा सेवन, टेन हो गया, तो फाइव वन जा फाइव और फाइव टू जा टेन। अब कुछ बचा है यहाँ पर, यहाँ बचा है इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ग्रेट। अब क्या बच गया यहाँ पर, देखिए टू बचा है, सेवेंटी बचा है और ये टू बचा है, और यहाँ से कट गया तो ये सिक्स बचा है।
मतलब कि यहाँ पर देखिए टू टू जा फोर एंड फोर सेवन जा ट्वेंटी एट मीन्स मिल जाएगा two eight zero multiplied by six multiply six, तो मिल जाएगा ये जीरो, सॉरी यहाँ मिल जाएगा जीरो सिक्स जीरो जा जीरो सिक्स एट जा फोर्टी एट का eight, four carry over and six two जा sixteen, sorry twelve and twelve and twelve and four sixteen हो जाएगा यहाँ पे वन हंड्रेड सिक्सटी इतना one thousand six hundred eighty seconds, ठीक है। लेकिन हमें मेरे ख्याल से इसको सेकेंड्स में नहीं बल्कि मिनट में निकालना चाहिए, तो इसको हम क्या करेंगे सिक्सटी से डिवाइड कर लेंगे तो मिनट में निकल जाएगा। तो वन सिक्स एट जीरो को यदि हम डिवाइड कर लें सिक्सटी से तो ये निकलेगा इतना मिनट्स, ठीक है। यदि सिक्सटी डिवाइड करेंगे क्या मिलेगा, सिक्स, सिक्स वन जा जीरो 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 कट जाएगा यहाँ पे, सिक्स वन जा सिक्स, यहाँ कटेगा तो क्या होगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व एंड फोर्टी एट हो गया, तो सिक्स एट जा फोर्टी एट, ओके। तो ये मिल जाएगा आपको twenty eight minutes, twenty eight minutes. तो जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा twenty eight minutes. Twenty eight minutes लगेंगे इस पूरे टैंक को फिल करने में इस पाइप के द्वारा, यदि इस पाइप से वाटर फ्लो आउट हो रहा है इस रेट से, मतलब टू मीटर पर सेकंड के स्पीड से यदि वाटर फ्लो आउट हो रहा है तो, ओके। तो ये आपका आंसर है। तो फाइनली इसमें थिंकिंग प्रोसेस यही है कि आप पहले एक सेकंड में निकाल लो कि कितना वाटर फ्लो हो रहा है, उसके बाद से टी सेकंड में टी से मल्टीप्लाई करके निकाल लो कि टी सेकंड में कितना फ्लो आउट हो रहा है, और जितना ये टी टी सेकंड में फ्लो आउट होगा वह equal to volume the cylinder होगा और उसका इक्वेशन बन जाएगा। इक्वेशन सॉल्व करने पर टी की वैल्यू मिल जाएगी। That is the only process. Thank you so much for watching.